हेलो बच्चों, प्रीवियस वीडियो में हमने क्या क्या पॉइंट्स पढ़े थे वो थोड़ा कवर करेंगे, ठीक है। पहले हमने क्या पढ़ा था हिमाद्री के बारे में, हिमाद्री द ग्रेट हिमालय। फिर सेक, उसमें सेकेंड पॉइंट क्या पढ़ा था, Himachal the great middle Himalaya पढ़ा था। फिर शिवालिक आउटर हिमालय पढ़ा, ठीक है। तो हिमाद्री में क्या था, वो पूरा स्नो से कवर होता था, ठीक है। ये देखो, ये स्नो वाला एरिया है ना, ये पूरा बर्फ़ से कवर है। इसका जो जब ये मेल्ट होता था पानी, सब बर्फ़ जब मेल्ट होके पानी कन हीट के वजह से मेल्ट होता था, पानी में कन्वर्ट होता था, तो ये सब कहाँ जाता था, रिवर्स में जाता था। कहाँ, रिवर्स में। वेरी गुड, है ना। कैसे, जैसे वार्म वेदर के वजह से जब वो गर्म होता था रीजन, पूरा वातावरण गर्म होता है तो बर्फ़ पिघल जाता है, तो बर्फ़ का पिघला हुआ पानी किस में कन्वर्ट होता है, पानी रिवर में चला जाता है ना बच्चों। वेरी गुड। फिर हमने क्या पढ़ा था, हिमाचल मिडल हिमालय के बारे में पढ़ा था। इसमें क्या था, ये सब रेंज क्या माउंटेन रेंज है, ये मोस्टली क्या कवर्ड होता है, रेंज ब्यूटीफुल वैलीज से, वादिया से। ये देखो, ये फोटोज़ देख रहे हो, कौन से कौन से एरियाज आते हैं, शिमला, दार्जिलिंग, ये सब एरियाज है ना इसमें। ये देखो यहाँ पे टूरिज्म ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। वेरी गुड, है ना। फिर देखो थर्ड पॉइंट क्या था, शिवालिक के बारे में था। किसके बारे में था बच्चों, शिवालिक। इसमें क्या था, एक तो ये पूरा फॉरेस्ट से कवर होता है, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट काइंड के एनिमल्स मिलते हैं, बर्ड्स मिलते हैं, है ना। यहाँ पे ज़्यादा रेनफॉल होता है, क्यों, क्योंकि ये फॉरेस्ट एरिया है। यहाँ से हमें क्या क्या मिलता है, तो वुड मिलता है, फार्मलैंड खेती बाड़ी के लिए अच्छी जगह होती है, और गवर्नमेंट भी इस जगह को बचाती है, as a national park include किया गया है काजीरंगा। क्यों, क्यों डिफॉरेस्टेशन को रोक सके, एनिमल को प्रोटेक्ट कर सके, है ना बच्चों। वेरी गुड। फिर हमने क्या देखा था, हमने इम्पोर्टेंस देखे थे। क्या देखे थे बच्चों, इम्पोर्टेंस देखे थे ना, इम्पोर्टेंस ऑफ हिमालय। क्यों इम्पोर्टेंस है हिमालय, तो हिमालय इसलिए इम्पोर्टेंस है, देखो एक तो पहले ये हमें बहुत अलग अलग तरीके से हेल्प करता है। कैसे कैसे हेल्प करता है, तो एक तो वॉल की तरह काम करता है, जो हमें दूसरी बाउंड्री के कंट्री से, हमारी जो बाउंड्री है वहाँ पे दूसरी कंट्री के एनिमीज से बचाता है, दुश्मनों से बचाता है। फिर ठंडी हवा से बचाता है, एकदम फास्ट से आती है ना सेंट्रल एशिया से, तो उससे प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। फिर बाद में क्या करता है, हिमालय रेंज को मानसून, देखो क्या करता है, हिमालय रेंज को स्टॉप करता है, ज़ोर से विंड आती है उसको, और हैवी रेनफॉल लाने में मदद करता है। एक तो घर है, किसका किसका घर है, वाइल्ड एनिमल का, और हमें क्या देता है, हमारा सोर्स है ना, मेन ज़रिया है किस चीज़ का, वुड, मेडिसिन, ये सब यूज़फुल थिंग्स देता है ना हमें। हम्म, और जो हिमालय के साइड में जो वाटर निकलता है, पानी आता है, जो लैंड को फर्टाइल बनाता है एक तो, और उसके आसपास जो हम डैम बिल्ड करते हैं तो उसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। वेरी गुड, आज ये पढ़ा था। अभी देखो हम अब नया क्या पढ़ेंगे इस वीडियो में, लाइफ इन नॉर्थ माउंटेन्स। अभी हम किसके बारे में पढ़ेंगे? लाइफ इन नॉर्थ माउंटेन्स के बारे में। देखो लाइफ नॉर्थ माउंटेन के बारे में, ठीक है। देखो जम्मू कश्मीर है, ये सब क्या है? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, ये सब स्टेट्स के नाम दिए गए हैं, ठीक है बच्चों। चलो पहले हम क्या पढ़ेंगे? जम्मू एंड कश्मीर के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे बच्चों? जम्मू एंड कश्मीर के बारे में। ये देखो ये यूनिटरी, यूनियन टेरिटरी है, इसमें क्या होता है? ठंडी ठंडी हवा होती है ना पूरा। हम्म, और ये किसका कैपिटल है? हम्म, वेरी गुड, जम्मू। और ये विंटर में देखो, ये जब कश्मीर में क्या होता है, बहुत खूबसूरत वैलीज होती है और ये टूरिज़्म का अट्रैक्शन होता है। मोस्टली कश्मीर में सब घूमने जाते हैं ना कश्मीर में, क्यों क्यों क्यों? क्योंकि ये पूरा सराउंडेड, किससे सराउंडेड, उसके आजू बाजू में क्या होता है, पूरा स्नो से कवर होता है, है ना, और लेक होता है, वाटर होता है। वेरी गुड। और देखो अभी जो ये हाउस बोट दिख रहा है आपको फ़ोटो में, हम्म, ये जो हाउस बोट है, हम्म, उसे, ये जो बोट है उसे क्या कहा जाता है? हाउस बोट कहा जाता है। ये लेक्स में होता है, ये एज ए होटल यूज़ होता है। क्यों? होटल किस तरह यूज़ होता है? होटल। ये जो हाउस, हाउस दिख रहा है, हाउस बोट है, वो किसकी तरह यूज़ होता है? होटल की तरह। और ये जो छोटे छोटे बोट्स दिख रहे हैं आपको, ये शिखावा है। ये किस तरह यूज़ होता है? फ्लोटिंग शॉप। यहाँ पे शॉप्स बनाते हैं। क्या बनाते हैं बच्चों? शॉप्स। अभी देखो वहाँ के लोग किस तरह के कपड़े पहनते हैं, देखा? वेरी गुड। ये देखो, ये वो मैन लोग ऐसे पहनते हैं, वुमेन्स ऐसे पहनते हैं। और देखो यहाँ पे क्या होता है, कश्मीर का लुक बताया है, उसका बिहेवियर वह सब बताया है, ठीक है। और फिर बाद में देखो कश्मीर के लोग मोस्टली कैसे कहते हैं, कैसे आर्ट वर्क ज़्यादा करते हैं ना, हैंड क्राफ्ट वर्क ज़्यादा करते हैं। और फिर वो लोग वहाँ पे ज़्यादा क्या उगता है बच्चों? सेफ्रॉन, है ना। हम्म, वेरी गुड। और वहाँ की लैंग्वेज कौन सी है? उर्दू, दे कश्मीरी, ये सब उनकी लैंग्वेजेस है जो बोली जाती है इधर, ठीक है। शिखावास का फेस्टिवल है, मेन फेस्टिवल। अब हम हिमाचल प्रदेश के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे? हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में क्या है? स्नो कैप है, है ना। और इसमें है ना बहुत सारे जन टू थाउजेंड्स ऑफ टूरिज्म घूमने जाते हैं, विजिट करने जाते हैं। किसको? हिल स्टेशन को। क्या क्या फेमस है? शिमला, डॉल हाउस, ये सब फेमस है वहाँ पे, ठीक है। स्पेशल अट्रैक्शन क्या है वहाँ का? तो टॉय ट्रेन है। सब क्या ये मोस्टली ये टॉय ट्रेन होता है ना, वो देखने जाते हैं। और उसका क्लाइमेट इतना अच्छा है, वहाँ पे ज़्यादा फ्रूट्स उगते हैं। क्या उगते हैं बच्चों? फ्रूट्स, जैसे एप्पल है, चेरी है, प्लाम है, है ना। ये सब फ्रूट्स कहाँ उगते हैं? हिमाचल प्रदेश में। और उसका ट्रेडिशनल क्लोथ देखो, वुमेंस क्या पहनती है? पैजामा और लूज कुर्ती पहनती है, कुर्तास। देखो ये देखो दिख रहा है वुमेंस का ड्रेस और मैन का ड्रेस।
वेरी गुड और उसका फेस्टिवल क्या है? मेन फेस्टिवल क्या है? तो मेन फेस्टिवल है ना, दशहरा है और दिवाली है। और वहाँ पे कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है? मोस्टली हिंदी, लेकिन वहाँ पे पारखी भी बोली जाती है। चलो अब उत्तराखंड के बारे में पढ़ेंगे हम। किसके बारे में? उत्तराखंड, है ना? वहाँ पे क्या होता है? ये भी एक स्टेट है मशरूम के वहाँ पे। यहाँ पे हमें बहुत थिक फॉरेस्ट मिलेगा, फायरवुड मिलेगा और अलग टाइप के बर्ड्स, एनिमल्स मिलेंगे यहाँ पे, ठीक है? ये मोस्टली रिलीजन प्लेस है। देखो ये टेंपल भी कहाँ है? उत्तराखंड में है। ये शिवा, शिव जी का टेंपल है ना। हम्म, अब हम किसके बारे में पढ़ेंगे? सिक्किम के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में बच्चों? सिक्किम। ये छोटा हिल स्टेशन है, ठीक है? पूरी दुनिया में ये वर्ल्ड हाई थर्ड नंबर पे इसका हाईएस्ट पीक है, माउंटेन पीक है। कितने नंबर पे है बच्चों? थर्ड नंबर पे है, ठीक है। और फिर यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या होता है, वुमेन ट्रेडिशनली कैसे कपड़े पहनते हैं? तो देखो वुमेन्स का ट्रेडिशनल क्लोथ दिखाया है, मैन का ट्रेडिशनल क्लोथ दिखाया है ना ट्रेडिशनली। और मोस्टली वो लोग फ्लावर्स की ज्वेलरीज पहनते हैं, ठीक है, ऐसे फ्लावर्स से बनी हुई ज्वेलरीज पहनते हैं। अब वेस्ट बंगाल के बारे में देखेंगे। वेस्ट बंगाल में क्या है, माउंटेन रेंज है, कंफर्म। ये इसमें क्या होता है, ये दार्जिलिंग का हिल स्टेशन है। देखो ये दार्जिलिंग के हिल स्टेशन के बारे में है, वेस्ट बंगाल है ना, नॉर्थन पार्ट में है। यहाँ पे ज़्यादा क्या है, ये टी के लिए अच्छा है। यहाँ पे ज़्यादा क्या उगता है, टी। सुना होगा ना, दार्जिलिंग में ज़्यादा क्या उगता है बच्चों, टी। वेरी गुड। अभी देखो towns of Himalaya, towns towards the sea is the Himalaya range. अभी हिमालय रेंज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे कि अरुणाचल प्रदेश है, मेघालय है, नागालैंड है, ये सब के बारे में पढ़ेंगे। हाँ, तो ये सब में क्या है, माउंटेन्स है, ये सब क्या है, रिवर एंटायर इंडिया थ्रू ये सब स्टेट्स को मिलाते हैं, ठीक है। आसाम क्या बड़ा स्टेट है और दिसपुर उसका कैपिटल है। वहाँ पे ज़्यादा टी प्लांटेशन होता है। क्या होता है बच्चों, टी प्लांटेशन। और ज़्यादा से ज़्यादा थाउजेंड से ज़्यादा वर्क करते हैं कहाँ पे, आमा आसाम में। और ये किसके लिए फेमस, ये पूरा पार्ट कवर है ना आसाम का, ठीक है। और यहाँ पे ब्यूटीफुल हिल स्टेशन है। यहाँ पे क्या होता है, सब ज़्यादा रेनफॉल होता है रेन ये कंट्री में, ठीक है बच्चों। अभी देखो हम ये सब स्ट्रेस के बारे में दिया है उनके। अभी देखो नागालैंड, नागालैंड में क्या होता है, ये नेगा नागा कैपिटल है किसका, कोशिम का है ना। वहाँ पे कलरफुल स्कर्ट पहनते हैं वुमेन्स, ठीक है। अभी देखो ये देखो मणिपुर किसके लिए फेमस है, तो वो country Manipur dance, Manipur dance के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है बच्चों, डांस के लिए। देखो डांस देखा है ना मणिपुर का, हम्म वेरी गुड। और अब देखो मिजोरम मिजोरम कहाँ सिचुएटेड है? तो रीजन है साउथ रीजन में, ठीक है? तो वहाँ पे कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है? मिजोरम बोली जाती है। फिर ये देखो बांग्लादेश के थ्री साइड है ना, त्रिपुरा, तो उसमें क्या है, वो सब ब्यूटीफुल स्टेट्स है। वो लोग मोस्टली क्या यूज़ करते हैं बच्चों? बाम्बू से बनी हुई चीज़ें यूज़ करते हैं, ठीक है? हाँ तो आज हमने क्या क्या पढ़ा? एक तो हिमा नॉर्थन हिमालय के थ्री डिफरेंट रेंज पढ़े थे। कौन से कौन से रेंज थे वो? हिमालय और ग्रेटर हिमालयास था। कौन से कौन से रेंज थे? हिमाद्री फर्स्ट वाला कौन सा था बच्चों? हिमाद्री और ग्रेटर हिमालय। सेकेंड हिमाचल और मिडल हिमालय। थर्ड क्या था? शिवालिक और आउटर हिमालय। ये तीनों रेंज के बारे में पढ़ा था, है ना? तीनों के डिफरेंट डिफरेंट यूजेस पढ़े थे, वहाँ के लोग कैसे कपड़े पहनते वो सब पढ़ा था। हाँ और बाद में क्या पढ़ा था? इम्पोर्टेंस ऑफ हिमालय। हिमालय क्यों इम्पोर्टेंट है वो भी पढ़ा था ना हमने, क्यों इम्पोर्टेंस है, उसकी क्या क्या बेनिफिट्स है, है ना बच्चों? एक तो क्यों इम्पोर्टेंट है, एक तो वो हमारी नेशनल बाउंड्रीज़ को प्रोटेक्ट करता है, बाउंड्रीज़ को, है ना, किससे? एनिमीज से। फिर दूसरा क्या, साउथ एशिया से जो हवा आती है उससे हमें प्रोटेक्ट करता है, है ना। हाँ, और ये क्या दम ज़ोर से बारिश आती है उससे भी तो बचाता है। और ये वाइल्ड लाइफ का घर है, वाइल्ड लाइफ एनिमल का, और हमें क्या क्या प्रोवाइड करता है? मेडिसिन्स, वुड, बराबर। और फिर लास्ट में उसके, उसका पानी से हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है ना, उस तरह जो डैम बिल्ड हुआ होता है। और लैंड को कैसे बनाता है? फर्टाइल। फर्टाइल मतलब जहाँ हम अच्छे से खेती बाड़ी कर सके। हाँ, फिर life in north mountain, northern mountain के लाइफ के बारे में भी पढ़, वहाँ के पीपल के लाइफ के बारे में पढ़ा था। जम्मू एंड कश्मीर का पढ़ा था, बोट्स के बारे में पढ़ा था। ये जो बोट है, बड़ा बोट, उसे हाउस बोट कहा जाता है, एज ए होटल यूज़ होता है। और छोटे छोटे बोट किस तरह यूज़ होते हैं? शॉप की तरह। किस तरह बच्चों यूज़ होते हैं? शॉप की तरह यूज़ होते हैं ना। फिर बाद में वहाँ के लोग कैसे कपड़े पहनते हैं वो सब पढ़ा था। फिर बाद में हिमाचल प्रदेश का पढ़ा था, वहाँ का फेमस क्या है? टॉय का ना, टॉय का, टॉय ट्रेन। क्या फेमस है बच्चों? टॉय ट्रेन। देखो ये रहा ना, इसके वजह से अट्रैक्शन टूरिज्म का स्पेशली होता है। और वहाँ पे ज़्यादा क्या उगता है बच्चों? फ्रूट्स उगता है, है ना। वो क्लाइमेट किसके लिए भी ज़्यादा सूटेबल है? फ्रूट्स के लिए। देखो फ्रूट्स, एप्पल, चेरी सब के नाम दिए हैं, ठीक है। और वहाँ के कपड़े कैसे होते हैं? लूज़ कैप ये सब पहनते हैं ना, लूज़ स्कर्ट पहनते हैं, कैप, कलरफुल कैप पहनते हैं, ये देखो, है ना। हाँ, वेरी गुड। और उनका मेन फेस्टिवल कौन सा था? दशहरा, दिवाली। और मोनली क्या बोलते हैं? स्पीक फारसी भी बोलते हैं और हिंदी भी बोलते हैं। कौन सी कौन सी लैंग्वेज है? फारसी और हिंदी। फिर उत्तराखंड के बारे में पढ़ा था हमने। उत्तराखंड में क्या है? मोस्टली रिलीजियस प्लेस है, जैसे कि टेंपल है अपना केदारनाथ का, शिवा टेंपल है है ना? फिर वहाँ पे ये सब ट्रीज़ मिलते हैं, peak trees, oak trees, fire trees, है ना? वेरी गुड। फिर हमने क्या पढ़ा था? सिक्किम के बारे में पढ़ा था। यहाँ पे क्या था? ये वर्ल्ड का हाईएस्ट, थर्ड हाईएस्ट पीक था, है ना? वेरी गुड। फिर बाद में क्या था? यहाँ पे मोस्टली स्कर्ट वो बाम्बू वाम्बू का कलरफुल ज्वेलरीज पहनते हैं, और ज्वेलरीज किसका? फ्लावर का बना हुआ पहनते हैं ना? और देखो वुमेंस का और मैन का कपड़ा भी दिखाया है। फिर हमने वेस्ट बंगाल के बारे में पढ़ा था। वेस्ट बंगाल में मोस्टली क्या उगता है? टी के लिए अच्छा सूटेबल एरिया है। फिर वहाँ के वुमेंस कैसे क्लोथ करते हैं, वहाँ पे कैसे रहते हैं, क्या क्या बात, कैसी लैंग्वेज यूज़ करते हैं, कपड़े के बारे में पढ़ा था, है ना बच्चों? फिर बाद में मणिपुर, मणिपुर में ज़्यादा क्या फेमस है? मणिपुर का डांस फेमस है। ये रहा मणिपुर का डांस, वेरी गुड। फिर बाद में मिजोरम में मोस्टली क्या यूज़ करते हैं? कैपिटल वैपिटल पढ़ा था, है ना बच्चों? फिर बाद में हमने क्या पढ़ा था कि वो लोग मोस्टली किस टाइप का यूज़ करते हैं? बाम्बू का यूज़ करते हैं, ठीक है? वेरी गुड। आपको ये चैप्टर समझ में आया? ठीक है। Thank you for watching and listening the video.